इस वीडियो को आप एक मिनिट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापसा आज के एक नए वीडियो के साथ तो गाईज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिए कॉमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए हम बहुत सारे वीडियोज आपके लिए लाते रहते हैं पूरे न्यूस रिलेटेड जो भी वाइरल माटेरियल होता है जो भी बड़ी डेवेट होती है य हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं तो endeavor से बने रही है है कि फ्रांस के सफीर को भेजें और एक करादाद भी आई है लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम उनकी बात बिलकुल नी मानेंगे और हम आपके साथ अपने तलुकात बेहतर बनाएंगे मुझे बड़ा ही अफसूस हुआ कि शाह महमुत कुरेशी बजाए उन लोगों उन्होंने क्या कुछ का और ये हकूमत का अपना वादा था कि हम लेके आएंगे करादाद और इस पर हम बात करेंगे बहुत ही अफसूसनाक यह रवाई और मुझे देखें हम फलस्तीन की बात करते हैं तो फलस्तीन इसलिए पिट रहा है वहाँ पर कि ये जो अरब ममालक म हैं वो इसराईल में रहने वाले यहोदी डेड अरब मुसल्मान हैं दुनिया में बसने वाले आगे उनको लगाये हुआ हुआ इसलिए नहीं कि कोई मुसल्मान कमजोर हैं उन में किसी जذبے की कमी है कुई रिसूर्सिस की कमी है कताई तर पर ऐसा णहीं है आप देख ले त करते हैं आके वेस्टन पार्स के वो जो फलस्तिनी हैं वो बिलकुल इमदाद से महरूम हैं और ये सारी लड़ाई ट्वीटर पर और बियानात पर लड़ी जाती है और फिर कहा जाता है कि वह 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 क्या बिया गुफ्तगू की और बस हक अदा कर दिया और हम वह वहां पर ज सिर्फ एक मकसद था कि किसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर ये जो डिमांड है कि फ्रांस का बाइकार्ट करें उससे तवज्जव हटाई जा सके उन लोगों को डिस्क्रेडिट किया जा सके और खुद चैंपिन बनके आप अपना एक लीड रोल अजियूं करने की कोशिश करें लेकिन याद रखें ये नामूस रिसालत का मामला है ये मेरे नबी की नामूस का मामला है जिसकी जिमादारी मेरे अल्ला ने उठाई है और इस मुलक में ऐसे लोग मौजूद हैं ये सारे आप किसी से भी बात कर लें नामूस रिसालत पर कोई कंप्रमाइज करने के ल अब जरा पेंटागॉन की तरफ आ जाते हैं, क्या पाकिस्तान के वजारत खारजा ने या हमारे किसी सफीर ने, मुशीर ने ये बात खुद से कही, कि हाँ हम पर प्रेशर है अड़ा दे, मांग रहे हैं हम से अड़े, लेकिन हम अड़े नहीं देंगे, बात तक नहीं की, जि इंटर्ण से ये खबर आई, कि जनाब अड़े मांगे जा रहे हैं, अच्छा जी, वो उसको तरजमान, दफ्तर खारजा ने उसकी भी तरदीद कर दी दो दिन पहले, नहीं जी, बिलकुल अड़े नहीं दिये जा रहे हैं, अब पेंटागॉन फिर ये कह रहे हैं, कि हीने में, कमसकम चार इंटरेक्शन हुई हैं टेलेफोन पर अमरीकी सेकरेटरी खारजा की, जनल कमर जाविद बाजवा से, और फिर उसके बाद जो एंटनी बिलिंकन है, उनकी भी हुई है इंटरेक्शन, और एक शाममुद कृशी साब से भी हुई है, अब डेफिनेटली इन मामलाद पर हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की फाज कोई बियान जारी नहीं कर सकती, कि हम से एड़े मांगे जा रहे हैं, या हम देंगे या नहीं देंगे, वो तो सिक्यूरिटी के मामलाद पर हकूमत को रिक्मेंडेशन दे सकते हैं, ये प्लिटिकल गॉर्मन्न का का आपका जो प्रेस सेक्टरी है, एड्मिरल किर्बी, पेंटा गॉर्मन, उनकी गुफ्तकू सुन ले, फिर मैं सदीग जान आप से इस पर कॉमेंट लेता हूँ, सदीग जान, अमेरिकन्स ये कह रहे हैं कि जी, डिप्लोमेटिक टॉक्स हो रही हैं, प्रोसेस जारी है, और इनकन्क्लूसिव हैं, और जो रीड आउट है, इसके लावा हम कोई आप से बात नहीं कर सकते हैं, यानि वो इसको डिनाई नहीं कर रहे हैं, वो ये जो दफ्तर खारजा हमारा जो कह रहा है, कि अड्डे नहीं दिये, ये तो इस तरह से कह रहे हैं, कि जैसे हमने इनकार कर पाकिस्तानी चाहिए ना, कि वो जो डिपलोमसी हो रही है, एड्डे लेने के लिए, वो कौन कर रहा है, कहां तक वो बात हो रही है, और क्या उसमें पाकिस्तान का पॉइंट आफ वियू है, ये बड़े एहम इशूज हैं, इन पर पाकिस्तान के अंदर तो मुकमल तोर प बसा जाता है, और पाकिस्तान को अभी एफ़ टीफ के मामले के उपर, शौकरत रीन साब के साथ हमारा इंटरेक्शन हुआ परसों, जूम के जरीए, तो उन्हें ने यही कहा गी, एक प्लिटिकल एक किसमे मामलात हैं, या कंप्लाइंस हमने कर दी है, एक दो चीजों के ला से खबर आई, तो फिर आप, हम इंदे से उसको रियक्ट कर रहे हैं, वैसे हैं नहीं हम बता रहे हैं, अच्छा आप क्योंके बेर पास वक्त कम है, मैं एक और इशू पर भी चाहता हूं, कि यह जो खेर एक्सरनल प्रेशर्स हैं, आप जरूर इतमाद में लें, यह शगू पूर के ख्यालात से, बहुत सारे ख्यालात से मैं भी मुत्विक नहीं हूँ, आप भी मुत्विक नहीं हैं, मुझे पता हैं, हम जब उनके सामने बैटते हैं, तो उनके जो ख्यालात हैं, उन पर उनसे बहस भी करते हैं, लेकिन किसी को यह हक है, कि जाके उनके साथ तशद किस पर होगी हमारे पास कोई सबूत नहीं है कि हम ये लगाएं कि किसी एजनसी ने किया है लेकिन ये तो जाहर है कि उन पर तशद्द हुआ विच इस रिली बैड ये किस तरह का मौश्रा हम ये अजादी ये सहाफ़त जो है उसको उसकी कौन प्रोटेक्शन करेगा जी तो ग आने वाले समय में भी पाकिस्तान में बना रहे जिससे की पाकिस्तानी वहीं पर रहे और और नीचे जाए आदी मानाओ की स्टेस तक पहुँच जाएं आप देख सकते हो ये पाकिस्तान का जो एंकर है किस तरीके से अपने फॉरेंड मिनिस्टर की इंसल्ट कर रहा है स्टेंड लिया हुआ है आपको पता होगा दोस्तों तहरीक लबबैक ने कुस दिन पहले पाकिस्तान में इस तरीके का हंगामा मचाय था पूरा अनस्टेबल हो गया था पाकिस्तान मतलब फॉज और जो तहरीक लबबैक के जो कार करता थे उनके बीच बहुत तेजी से मतल उनके अमबेसजर को फ्रांस यहां से पाकिस्तान से निकाला जाया और फ्रांस से सारे रिस्ते तोड़ दिये जाएं लेकिन उसके डिफेंड में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर सामने आया और बोले कि हम फ्रांस से रिस्ता तोड़ेंगे तो यूरोप से मतलब यूरो प्रॉफिट मुहमत की बेजीती है और पाकिस्तान ने ये बरदास की है और उनके आंगे जुग गया है मतलब यूरोप के आंगे जुग गया है इस तरीके की बाते हैं यहां पर हो रही है और इस वीडियो में दूसरे टॉपिक में ये बात हो रही है कि अमेरिका को अड़े इने की बात हो रही है लेकिन कौम से छुपाया जा रहा है कौम को बताया नहीं जा रहा है और अमेरिका को अड़े देने की डील लगभग लगभगता है हो गई है आपको पता होगा दोस्तों अमेरिका बहुत जल्द निकल जाएगा अफगानिस्तान से लेकिन फिर भी वो अ स्ट्राइक हो कुछ भी हो तो उसको ऐसी कोई जगह चाहिए इंडिया ने तो पहले ही मना कर दिया है कि हम किसी को भी अपनी जमीन किसी और देश के खिलाब यूज करने नहीं देंगे यह हमारी पॉलिसी रही है तो इंडिया ने मना कर दिया कि अफगानिस्तान में हम बंबा पाकिस्तान एर वेस देगा और जमीन देगा स्थ्राइक वगईरा करने के लिए तो इसके बाद हुआ कि है कि अफगानिस्तान के करना पड़ेगा एक तो चीन और दूसरा तालीबान और मुझे लग रहा है एर बेस की डील लगभग लगभग तैय हो गई है क्योंकि अमेरिका को ना करना पाकिस्तान के पिछवारे में इतना दम नहीं कि अमेरिका को वो ना कर सके और हा करने में पाकिस्तान का फायदा ज्य पाकिस्तान को फायदा पहुचेगा अगर आमेरिका को अड़े देता है तो पाकिस्तान इस मतलब इस चीज में ये चीज कर सकता है अब उसे फिकर नहीं करनी होगी कि चीन क्या करेगा तालिवान क्या करेगा बंब स्पोर्ट सहने की तो इनकी पुरानी आदत थिके उनको क कर दो